कुलक्षय प्रणश्यंति कुल धर्मासनतनाः धर्मी नष्टे कुलम कॅने पर सनातन कुल परमपरा नष्ठ हो जाती है और इस तरह शेश कुल भी अधर्म में प्रवर्थ हो जाता है तो यहां अर्जुन को लगता है कि अगर उनके कारण कुल का नाश हो गया क्योंकि देखा जाए तो अर्जुन को ये पता है कि वो वास्तों में कौरव है पांडु उनके पिता का नाम है और दोनों में अंतर करने के लिए उन्हें पांडव कहा जाता है पर खानदान तो एक ही है, अरजुन को पता है कि मैं उसे खानदान से आया हूँ, और अगर वो खानदान मेरे कारण नश्ट हो जाता है, वो कुल मेरे कारण नश्ट हो जाता है, तो सनातन कुल परमपराएं भी नश्ट हो जाएंगे, कौन उन कुल परमपराओं को और इस तरह जितना भी कुल जो बचा रह जाएगा, जब बुजर्ग लोग मर जाएंगे, जब ऐसे लोग जो कुल परंपरा का निर्वाह करते हैं, जिनके अधीनस्थता में, जिनके कारण, जिनके नित्रत्व में कुल परंपराओं का निर्वाहन होता है, अगर ऐसे बुज जाएंगी श्त्रियां बच जाएंगी और उनके चोटे चोटे बच्चे जो युद में नहीं आया है वो बच जाएंगे तो वो बड़े गो करके जो अधर्म है उसमें प्रवर्द हो जाएंगी कोई भी व्यक्ति उन्हें समझाने वाला नहीं होगा कि ये सही है और ये गरत ह तो ये भैली उनके मन को जो है बहुत ही कश्ट दे रहा था